वेल्कम टू अर्पिताज क्रेशन आज मैं फिर आप लोगों के लिए ब्लॉक पेंटिंग बैग लेके आई हूँ तो चलिए सुरू करते हैं देखते हैं कैसे बिनाते हैं यहापे मैं एक हैंडमेड ब्लू कलर का पाउज बैग लिए हैं यह चोड़ा सा पाउज बैग है और इसमें देखे एक चेंग ही है इसमें मेकप का समान बहुत कुछ रखा जाता है जैसे प्रतिर जैसे जो चाहें जैसे यूज़ कर सकते हैं यहापे मैं एक स्पॉंज ली हूँ ब्लॉक पेंटिंग के लिए स्पॉंज बहुत जरूरी होता है यह तो ब्लॉक अच्छा के आता नहीं है मैं यहापे एक कैमल का ब्लॉक नहीं हूँ और एक बॉर्डर वला ब्लॉक अब मैं वाइट कलर इतने डालूंगी स्पॉंज पे और इसको स्प्रेट करूंगी ब्रस की मदब से इसको स्प्रेट करना है ताकि यह स्पॉंज पे अच्छे करना सा फैल दाए मेरी ब्लॉक जितनी बड़ी है उतना सा फैला रही हूँ अब मैं पहले बॉर्डर ब्लॉक के साथ प्रिंट करूंगी तो इसको बीप करना है फिर रखना है ठीक से रखना है एंगल पर फिर प्रेस करना है फिर उठा देना है इस तरह से मैं एक लाइन पर पूरा लंबा बॉर्डर बनाऊंगी अब मैं कैमल वाला जो बलॉक है उसको लेकर करूँगी अच्छा प्रेस करके फिर उठाना है अगर प्रिंट थीक से नहीं आता है यही ब्लॉक प्रिंट इसी तरह होता है नाचरल ही होता ही है जैसे ब्लॉक प्रिंट यह सारी वगेरा जो हम लोग खरीते हैं वो ऐसी कहीं-क अगर ऐसा हो रहा है हम लोग हाथ से कर रहे होता ही है तो आप लोग फिर जीरो नंबर का ब्रस लेकर मैंनेज कर लिए नहीं तरह करके मैंने यह आप इस तीन कैमल का ब्लॉक से मैं कैमल बनाई हूं पिर मैं सेम करीके से सेम ब्लॉक वह जो बॉडर वाला है वह वह वाला ब्लॉक यूज कर रहे हैं जीरो नंबर का ब्रस लेकर जहां जहां पर मेरा छूट गया है वह पर मैं मेक अप कर लूँगी मैं सारा नहीं करन ली जहां-जहां पर ये ये कैमल मुझे थोड़ा हल्का फीका लग रहा थे इसलिए मैंने इसको किया जैसे दूआ है उसी तरद का देख्यों मैंने में कर्केश्यां ज्यादाना है जादाना हैं ज्यादादाब्स और टेतालब्स्सिर्या श्यां इस पर तो फिर पता नहीं चलिए कि यह एन प्रिंट है यह ब्लॉक का प्रिंट है विखी बन के तयार होगा बहुत ही जल्दी और बहुत ही ब्यूटिकल सा हैं पेंटेट लॉक प्रिंट वाला बैंग अगर आप लोग इंट्रेस्टेट हो कोई भी कि चीज़ पर चीज़ करने का हैंड पेंटेट हैंड इंग पॉर्टिकल सकते हैं थैंक यूफर वाहत है